हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Electrical Gopal Classes में। साथियों, एक नई भर्ती निकाली गई है NPCIL Rawatbhata साइट के लिए। यहाँ पे साथियों ITI पास आउट छात्रों के लिए बहुत अच्छी वैकेंसी है और आईटीआई की सभी ट्रेड के लिए भर्ती निकाली गई है। जो भी साथी अगर electrician ट्रेड से आईटीआई किए हुए हैं तो उनके लिए तो समझ लीजिए बहुत अच्छी वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। साथियों, सिलेबस भी बिल्कुल आपके अकॉर्डिंग रहने वाला है, सैलरी स्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए किसी चीज का आपको इंतजार नहीं करना है, बस आपको फॉर्म अप्लाई करना है और साथियों यहाँ पे अपनी प्रिपरेशन में लग जाना है, क्योंकि एग्जाम डेट भी इसकी देखिए बहुत नजदीक होती है। और यहाँ पे क्या है, आपका जो सिलेबस है वो बिल्कुल आपके अकॉर्डिंग है, सिलेक्शन होने के आपके इसमें यहाँ पे मैक्सिमम चांसेस है। तो साथियों आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम Nuclear Power Corporation of India Limited की ऑफिशियल वेबसाइट पे इसकी तरफ से साथियों यहाँ पे देखिए रावतभाटा साइट जो कि राजस्थान में स्थित है, उसके लिए यहाँ पे इसका फुल नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। तो फुल नोटिफिकेशन में मैं आपको कंप्लीट डिटेल यहाँ पे बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप यहाँ पे तैयारी करेंगे और क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसमें यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथियों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कहना चाहता हूं, अगर कोई भी साथी हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहा है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो सभी से रिक्वेस्ट है कि साथियों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथियों प्ले स्टोर पे जाके आप हमारा ऑफिशियल ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, Electrical Gopal Classes, जिसका कि लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पे आपको साथियों इसके स्टडी मटेरियल वगैरह मिल जाएंगे, टेस्ट सीरीज वगैरह मिलेंगी। मैं कंप्लीट एनपीसीआईएल का कोर्स भी यहाँ पे बनाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों हम क्या है इसके फुल नोटिफिकेशन को पहले अच्छे से रीड कर लेते हैं, उसके बाद में यहाँ पे बाकी बातें देखते हैं। तो साथियों आप यहाँ पे देख सकते हैं हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं, Nuclear Power Corporation of India Limited, जो कि साथियों भारत सरकार का एक यहाँ पे उद्गम है। रावतभाटा राजस्थान साइट के लिए यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है। साथियों सबसे पहले हम देखिए इसके एडवर्टीजमेंट नंबर की यहाँ पे बात कर लेते हैं। एडवर्टीजमेंट नंबर साथियों आप इसका यहाँ पे देख सकते हैं। आपके फॉर्म जो ऑनलाइन हो रहे हैं वो कब से हो रहे हैं, देखिए अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं, पहले ही नोटिफिकेशन इन्होंने रिलीज कर दिया है। इन्होंने बोला है कि 22 अगस्त 2024 सुबह 10 बजे से आपके फॉर्म साथियों यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे। और लास्ट डेट के बारे में दोस्तों इन्होंने बताया कि 11 सितंबर जो शाम के 4 बजे आपकी यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है और फीस पेमेंट आप रात के 12 बजे तक साथियों यहाँ पे कर सकते हैं। अब जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो साथियों वैकेंसी के बारे में इन्होंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड कराई है। वैकेंसी देख सकते हैं, category second stipendiary training operator की पोस्ट है, जिसमें कि एक सौ बावन पोस्ट है। अब बात करें यहाँ पे देखिए श्रेणी सेकंड, ठीक है, category two stipendiary trainee S T A T N maintainer की जो पोस्ट है, टोटल 115 पोस्ट है। और यहाँ पे देखिए आईटीआई वाले जो छात्र हैं वो एलिजिबल किए गए हैं। कैटेगरी वाइज दोस्तों आप अपनी वैकेंसी को देख सकते हैं। इस तरीके से ओवरऑल दोस्तों दो सौ सड़सठ पोस्ट यहाँ पे निकाली गई हैं और बैकलॉग वगैरह वैकेंसी को मिला के अगर हम देखें तो टोटल 279 पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। काफी बढ़िया पोस्ट है दोस्तों एक साइड के लिए, वो भी एनपीसीआईएल की। अब साथियों जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो कैटेगरी सेकंड स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग जो मेंटेनर की पोस्ट है उनको यहाँ पे देखिए ट्रेड वाइज डिवाइड किया गया है कि किस ट्रेड में कितनी पोस्ट यहाँ पे दी गई है। सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए electrician ट्रेड की, मैंने इसको यहाँ पे हाईलाइट भी किया है, तो टोटल यहाँ पे 26 पोस्ट दी गई है सिर्फ और सिर्फ electrician ट्रेड में, जिसमें एससी में चार है, एसटी में तीन, ओबीसी में पांच है और ईडब्ल्यूएस में तीन है, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी की यहाँ पे एक पोस्ट है और जनरल में देख सकते हैं टोटल ग्यारह पोस्ट दी गई है। अगला साथी यहाँ पे फिटर ट्रेड की टोटल बावन पोस्ट है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स की टोटल आठ पोस्ट है, इंस्ट्रूमेंटेशन की टोटल पच्चीस पोस्ट है, मशीनिस्ट और टर्नर के लिए टोटल दो पोस्ट है और वेल्डर ट्रेड के लिए टोटल ए दो पोस्ट है। और इस तरीके से देखेंगे साथियों तो टोटल एक सौ पंद्रह पोस्ट यहाँ पे हो जाती है आईटीआई वाले छात्रों के लिए। बाकी बैकलॉग वगैरह वैकेंसी को आप मिला के देखेंगे तो टोटल एक सौ छब्बीस पोस्ट आपको यहाँ पे दोस्तों देखने मिल जाएंगी। साथियों जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो अगला आपको क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। जैसे कैटेगरी टू की जो पोस्ट है स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग की, जो कि मेंटेनर की पोस्ट है, इसमें आपके पास दोस्तों यहाँ पे टेंथ होना चाहिए, प्लस आपने यहाँ पे आईटीआई की होनी चाहिए, वो भी साथियों दो साल की। अगर दो साल की आपके पास आईटीआई है तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों किसी की आईटीआई यहाँ पे देखिए एक वर्ष की है तो उसके पास में साथियों एक वर्ष का एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे साथियों इन्होंने बोला है कम से कम टेंथ में आपके पास में इंग्लिश सब्जेक्ट साथियों होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे कि कैटेगरी सेकंड की अगर हम बात करें तो हाइट आपकी कम से कम साथियों एक सौ साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और वजन आपका साढ़े पैंतालीस किलो कम से कम होना चाहिए। अब साथियों सैलरी के बारे में इन्होंने यहाँ पे बताया है कि सैलरी स्ट्रक्चर आपका क्या रहेगा। देखिए इन्होंने बोला है कि आपका दो साल का क्या है स्टार्टिंग में ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। आप जैसे सिलेक्ट हो गए तो दो साल आपकी ट्रेनिंग चलेगी और उस ट्रेनिंग के पहले साल आपको बीस हजार रुपए पर मंथ सैलरी मिलेगी और ट्रेनिंग के दूसरे साल आपको बाईस हजार रुपए सैलरी मिलने वाली है और बाकी अलाउंसेस वगैरह अलग से मिलेंगे। और दो साल पूरे होने के बाद में जो इसका बेसिक पे है उस पर आपको एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा और काफी अच्छी सैलरी आपको इन एंड यहाँ पे मिलने वाली है। और बाकी सारे जितने भी अलाउंसेस वगैरह होते हैं वो साथियों सब आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। जैसे देख सकते हैं छुट्टी यात्रा, परिवहन यात्रा, व्यवसाय की और छुट्टी एवं नकदीकरण, मोबाइल फोन के जितने भी अलाउंसेस होते हैं साथियों, रहना खाना सब आपको यहाँ पे दिया जाएगा। अगला पॉइंट देख सकते हैं आयु सीमा से रिलेटेड है। देखिए इन्होंने बोला है कि आपकी आयु मिनिमम अठारह वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे चौबीस वर्ष होनी चाहिए। और बोला है जो साथी यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी जैसे एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको पांच वर्ष की आयु में छूट मिलेगी और जो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीन वर्ष की और जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के छात्र हैं उनको दस वर्ष की आयु में छूट मिलने वाली है। तो इसी तरीके से साथियों आप अपना यहाँ पे देख सकते हैं। अगला साथियों इन्होंने बोला है प्लेस ऑफ पोस्टिंग, पोस्टिंग आपकी यहाँ पे कहाँ की जाएगी। इन्होंने बोला है कि पोस्टिंग आपकी रावतभाटा राजस्थान में होने वाली है और बाकी इसके हेडक्वार्टर वगैरह कहीं भी ये कर सकते हैं। ट्रेनिंग का पीरियड देख सकते हैं, दो साल की ट्रेनिंग पीरियड आपका यहाँ पे रहने वाला है। साथियों जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इलेवन नंबर का पॉइंट आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जानकारी यहाँ पे प्रदान कराता है। जैसे कैटेगरी टू की अगर हम बात करें जो आईटीआई का यहाँ पे रहने वाला है सिलेक्शन प्रोसेस, तो आपका क्या है साथियों एक रिटन एग्जाम इनका यहाँ पे आपका कंडक्ट होगा तो वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा।
ये यहाँ पर रिटन एग्जाम दो फेज में होगा। स्टेज वन में देखेंगे जिसको प्री टेस्ट बोलते हैं और स्टेज टू आपका एडवांस टेस्ट होगा। उसके बाद में फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यहाँ पे होने वाला है। देन उसके बाद में साथियों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और स्किल टेस्ट आपका कराया जाएगा। अब साथियों लिखित परीक्षा के बारे में थोड़ा सा जानकारी आप यहाँ पे ले लीजिए। आपका जो दो चरण में टेस्ट होने वाला है उसमें प्री टेस्ट जो होगा वो एक घंटे का यहाँ पे होने वाला है और 50 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और जो एडवांस टेस्ट होगा साथियों वो दो घंटे का यहाँ पे होने वाला है और उसमें साथियों आपके यहाँ पे क्या है 50 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन साथियों आपका तीन नंबर का रहने वाला है। तो इस तरीके से ओवरऑल आपका 150 नंबर में से यहाँ पे कट ऑफ बनने वाली है, सिलेक्शन होने वाला है। अब बात करें स्टेज फर्स्ट जो प्री टेस्ट होगा उसमें आपका देखिए मैथ के टोटल 20 क्वेश्चन आएंगे, साइंस के टोटल 20 क्वेश्चन आएंगे और जनरल अवेयरनेस के टोटल 10 क्वेश्चन आएंगे। और इन्होंने बोला है प्रत्येक सही उत्तर के लिए तीन अंक मिलेंगे और अगर आपने गलत कर दिया तो आपका एक अंक यहाँ पे काटा जाएगा। तो निगेटिव मार्किंग भी साथियों यहाँ पे रखी गई है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी इन्होंने यहाँ पे बताया, तो आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो साथियों आप अपनी कैटेगरी का यहाँ पे देख सकते हैं। अब बात करें साथियों स्टेज टू जो कि एडवांस टेस्ट आपका होने वाला, दो घंटे का ये टेस्ट होगा। इन्होंने यहाँ पे बोला है कि 50 क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाएंगे और ये 50 प्योर साथियों आपके क्या है टेक्निकल वाले रहने वाले हैं। जैसे आपने electrician से आईटीआई की तो 50 क्वेश्चन कंप्लीट electrician से यहाँ पे पूछे जाएंगे और 150 नंबर के यहाँ पे रहने वाले हैं और दो घंटे का समय दोस्तों आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और इन्होंने साथियों यहाँ पे बोला है कि जो चरण वन में यानी कि जो प्री टेस्ट में भाग लेंगे जो वो साथी वो सभी दूसरे टेस्ट को भी देंगे। ऐसा नहीं है कि पहले चरण को आप देंगे तो उसमें आपको बाहर निकल दिया, निकाल दिया जाएगा, बाहर नहीं निकालेंगे, आपसे पहला टेस्ट भी दिलवाएंगे और आपसे दूसरा टेस्ट भी, दोनों एक ही दोनों टेस्ट जो वो एक ही दिन यहाँ पे कंडक्ट कराए जाएंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन आपके मल्टीपल चॉइस यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन साथियों यहाँ पे रहने वाले हैं। साथियों इन्होंने यहाँ पे बोला है कि देखिए स्किल टेस्ट के लिए कितने छात्रों को पास किया जाएगा। इन्होंने बोला देखिए नॉट एक्सीड फाइव टाइम, यानी कि रिटन टेस्ट में रिटन टेस्ट के बाद जितने छात्रों को पास किया जाएगा पांच गुना छात्रों को यहाँ पे पास किया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। और साथियों सबसे बढ़िया जो बात रहती है एनपीसीआईएल की, ये यहाँ पे क्या है वेटिंग लिस्ट भी दोस्तों आपकी जारी करता है। साथियों अगला पॉइंट आता है यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है। देखिए www.npcilcareer.com.in पर इस वेबसाइट पे आपको जाना है, यानी कि एनपीसीआईएल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पे आपको जाना है, वहां से आपको अप्लाई करना है। साथियों जब भी जैसे इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे सबसे पहले वीडियो आपको Electrical Gopal पे यहाँ पे देखने मिल जाएगी। कंप्लीट इंफॉर्मेशन और कंप्लीट डिटेल मैं एनपीसीआईएल की तरफ से आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराने वाला हूँ। और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दोस्तों आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि आप इसके फुल नोटिफिकेशन को पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel Electrical Gopal से ज्वाइन हो जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगला साथियों एप्लीकेशन फीस के बारे में जानकारी दी गई है। देखिए सौ रुपये फीस आपकी यहाँ पे रखी गई है। जो साथी जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जो साथी एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी या एक्स सर्विसमैन है, उनको यहाँ पे कोई भी फीस पेमेंट नहीं करना।
साथियों एक बार यहाँ पे फिर से मैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बता देता हूँ। इसके फॉर्म जो स्टार्ट हो रहे हैं वो 22 अगस्त सुबह के 10 बजे से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट डेट यहाँ पे 11 सितंबर शाम के 4 बजे लास्ट डेट रखी गई है। और इसका पेमेंट साथियों आप यहाँ पे 22 अगस्त से 11 सितंबर के शाम के या रात के 12 बजे तक आप इसके फीस के पेमेंट को कर सकते हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दोस्तों इन्होंने इस नोटिफिकेशन में यहाँ पे प्रोवाइड कराई हुई है। तो I hope साथियों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो साथियों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और Electrical Gopal को सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथियों Electrical Gopal Classes हमारा ऑफिशियल ऐप है, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। NPCIL Rawatbhata से रिलेटेड सारा कंटेंट आपको इसी एप्लीकेशन पे यहाँ पे मिलने वाला है। कैसे आपको ये एग्जाम क्लियर करना है साथियों, मैं आपको ये एग्जाम यहाँ पे क्लियर करा के रहूंगा। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।